देस की संचद में चर्चा के कैयी मुद्दे हैं लेकिन विपक्षज ऐसे मुद्दो परड़ा है जिसे सायधी देस के आधियबादी को पता हो आखिर यह क्या है क्या काम करता है और इसके खत्रे क्या है और वो मुद्दा है Pagasus अब सवाल उड़ता है कि आखिर ये Pagasus है क्या दरसल Pagasus एक spyware है जिसे इसराइली साइबर सुरक्षा कमपनी NSO Group टेकनोलोजी ने बनाया है ये एक ऐसा प्रोग्राम है जिसे अगर किसी स्मार्टफोन में डाल दिया जाए तो कोई हैकर उस स्मार्टफोन के माइक्रोफोन, कैमरा, ओडियो और टेक्स मेसेज़ेज, इमेल और लोकेशन तक की जानकारी हासिल कर सकता है यानि Pagasus के इस्तमाल से हैक करने वाले को उस व्यक्ति के फोन से जुड़ी सारी जानकारिया मिल सकती है ऐसे में विपक्ष दावा कर रहा है कि सरकार ने बड़े पैमाने पर निगरानी कर कैई मौली का दिकारों का हनन किया है वही Pagasus प्रोवाइड कराने वाली कमपनी एनसो का दावा है कि ये प्रोग्राम वो केवल मानने ताप्राप सरकारी एजंसियों को ही बेशती है और जिसका उद्देश्य केवल आतंकवाद और अपरात के खिलाफ लड़ना है हाला कि केंद्र सरकार ने इस बात का जवाब अभी तक नहीं दिया है कि भारत सरकार ने इसराइली कमपनी एनसो से Pagasus Spyware ख़र